दिल्ली के पिछले दो दिन से हालात शांती वेवस्था के खराब होते जा रहे हैं दिल्ली के कुछ हिलाकों में खासकर पूर्वी दिल्ली में वो बहुत ही हमारे लिए चिंता का विशे है सभी दिल्ली के लोगों के लिए चिंता का विशे है और मेरी दिल्ली के सभी लोगों से अपील है कि कृपया शांती बनाए रखें जिसके जो भी मामलात हैं, जिसके जो भी मसले हैं सभी मसले शांती पूरवक बैठ के समाधान हो सकते हैं हिंसा से किसी का कोई समाधान निकलने वाला ना इस तरफ का समाधान निकलेगा ना उस तरफ का समाधान निकलेगा तो मेरी सभी लोगों से हाथ जोड के अपील है कि सब लोग शांतिय विवस्था बनाए रखें एक पुलिस वाले की, एक हेड कॉंस्टेबल की मौत हो गई, कुछ पुलिस वाले घायल हुए है इसके अलावा कुछ और सिविलियन्स की मौत हुई है ये भी सब लोग जिनकी मौत हुई है, पुलिस वाले भी और जो सिविलियन्स थे, वो हमारी थे हमारी लोग ہیں, हमारी दिल्ले के लोग हैं, हमारी देश के लोग ہیں तो जैसे जैसे अगर हिंसा बढ़ती है, तो कल को किसी का भी नलाव रा सकता है वो भी किसी ना किसी परिवार के सदस्य थे जिन लोगों की मौद हो यह तो यह अच्छी स्थिती नहीं है जिन लोगों के घर जल गए वो अच्छी स्थिती नहीं है जिन लोगों के दुकाने लुट गई वो अच्छी स्थिती नहीं है जिन लोगों की गाड़ियां मोटर प्रवाइकों को बुलाया था चाहे बीजेपी के विधायकों चाहे हमारी पार्टी के हों दोनों के विधायक आये थे और सभी सीनियर ओफिसस थे कंसर्ण डिपार्टमेंट्स के और जो उसमें निकल के आया वो ये की एक तो हॉस्पिटल अथॉरिटीज को सबको आदेश द चाहिए फायर डिपार्टमेंट वालों को आदेश दिया गया है कि उनको एक डिक्कती आ रही है जो अफेक्टेड एरिया है वहाँ पे पहुंचने में तो पुलीस के साथ कॉडिनेशन करके वो लोग वहाँ पे समय पे पहुंचें सभी विधायकों का एक जो कॉमन शिकाय थी वो ये कि पुलीस का संख्याबल बहुत कम है और नीचे पुलीस को एक्शन लेने की पावर्ज नहीं है जो लोकल लेवल पे विधायकों ने भी पुलीस से बात की तो वो कुछ एक्शन नहीं ले पारे हैं जब तक उनको उपर से ओर्रस नहीं मिलेंगे कि अगर उनको अगर कोई गलत काम कर रहा है उसको लाठी चार्ज करने की हवाई फायर करने की उनको जब तक उपर से ओर्रस नहीं मिलेंगे तब तक वो कोई एक्शन नहीं ले पारे यह ज़रूरत है जो अभी मैं अमिच्छा जी से मिलने के लिए जा रहा हूं बारा बजे तो उनसे भी ग्रहमंत्री जी से ये इसकी जिकर करूंगा इसके लावा बॉर्डर के जो हमारे एरियाज हैं वहां के विधायकों ने कहा कि बाहर से बहुत सारे लोग आ रहे हैं तो उन बॉर्डर को सील करने की जरूरत है और प्रिवेंटिव अरेस्क्स करने की जरूरत है जो जो लोग पे शक हो हमने मैंने अभी डिरेक्शन दी हैं जो हमारे डिस्ट्रिक्ट मेजिस्ट्रेट्स हैं और SDM's हैं उनको की वो मुनादी करें और पीस मार्च निकालें लोकल पुलिस के साथ मिलके और लोगों को शांत और शांती बनाए रखने की अपील करें लोकल लेवल पे पीस कमिटी मीटिंग्स करें सभी धरम के लोगों को बुलाके और उसमें MLS भी मौजूद हों और लोकल जो जो अफेक्टेड एरियाज हैं वहाँ पे मंदिरों से और मस्जिदों से सभी को शांती बनाए रखने की अपील की जाए तो चीफ सेक्रेटरी साब भी मौजूद थे मैंने चीफ सेक्रेटरी साब से रिक्वेस्ट किया कि वो पुलिस कमिशनर से भी बात करेंगे और इस पे पुलिस संख्या बढ़ाने के लिए और लोकल पुलिस वालों को पावर देने के लिए उनसे अपील करेंगे मैं अभी आपके questions के जवाब नहीं दे पाँगा मुझे दौड़ना है 12 बजे मेरी meeting है अमिछ शाजी से फिर वहीं मिलेंगे आपको इमेची के बार